हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज आपके लिए मैं इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम लाया हूँ। यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है जो कि x और y में है, और इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमारे पास ये जो दूसरी वाली इक्वेशन है x plus y equals to three, इसमें से हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं जो कि बराबर हो जाएगी थ्री माइनस एक्स के, और ये जो y की वैल्यू है ये फर्स्ट वाली इक्वेशन में हम पुट करें सो हमें मिलेगा six to the power x plus six to the power three minus x equals to forty two. अब यहाँ पर ये जो टर्म है six to the power three minus x, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं सिक्स की पावर थ्री अपॉन सिक्स की power x equals to forty two. अब यहाँ पर जो सिक्स की पावर x है ना, इसे हम अभी के लिए मान लेते हैं a के बराबर, तो ये हमें मिलेगा a प्लस सिक्स का जो क्यूब है वो हो जाता है टू वन सिक्स के बराबर, वो हम लिख देते हैं, और नीचे सिक्स की पावर x है तो वहां पर वापस a लिख दिया हमने। अब इसका फायदा यह होगा कि अब हमें a के टर्म्स में एक क्वाड्रेटिक मिल जाएगी जो कि हो जाएगी a square plus two one six equals to forty two a. ये एलसीएम लेने के बाद हमें ये क्वाड्रेटिक मिलेगी। अब पूरी क्वाड्रेटिक बना लेते हैं, a square minus forty two a plus two one six equals to zero. अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हमें रूट्स फाइंड करने हैं, तो फोर्टी टू को हम यहाँ पर splitting the middle term use करेंगे, तो फोर्टी टू को हम लिख सकते हैं thirty six minus thirty six से माइनस थर्टी सिक्स से, क्योंकि thirty six into six two one six के बराबर मिल जाएगा हमें। So a square minus thirty six a minus six a plus two one six equals to zero. अब यहाँ पर हमें फैक्टर्स बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। पहली दो टर्म में से हम ए कॉमन निकाल सकते हैं और दूसरी टर्म दो टर्म में से हम माइनस सिक्स माइनस सिक्स को कॉमन निकालेंगे तो हमें ये मिल जाएगा। अब इन दोनों टर्म में से हम a minus six a minus thirty six वापस से कॉमन निकाल लें तो हमें इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर्स मिल जाएंगे। तो a की दो वैल्यू हमें मिली, एक मिली सिक्स और दूसरी मिली थर्टी सिक्स। तो इसे कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, सिक्स को सिक्स की पावर वन लिख सकते हैं और थर्टी सिक्स को सिक्स की पावर टू, और a जो है वो हमने माना है सिक्स पावर सिक्स की पावर x के बराबर। तो यहाँ पर देखिए सिक्स की power x equals to a की पहली वाली वैल्यू देखें जो कि सिक्स की पावर वन, तो यहाँ से हमें x की वैल्यू मिली वन। दूसरा सिक्स की power x equals to thirty six, thirty six होता है सिक्स का स्क्वायर, वो हम यहाँ पर लिख दें तो दूसरी वैल्यू मिले x की वैल्यू टू। अब ये जो x और y की जो x की वैल्यू जो हम, जो हमें मिली है वो हम यहाँ पर इस इक्वेशन में पुट करें तो हमें y की वैल्यू मिल जाएगी। तो x इक्वल्स टू वन के करस्पॉन्डिंग जो y की वैल्यू आएगी वो आएगी टू के बराबर, और x इक्वल्स टू के करस्पॉन्डिंग जो y की वैल्यू आएगी वो आएगी वन के बराबर। ये आ गए इस इक्वेशन के सॉल्यूशन। ओके, सो ये पूरा, अ, वीडियो था आपके लिए। I hope that this video will be helpful for you all. और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड होए आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.